पिछला दिन कुछ हेडिंग भी लिखे थे आप लोग। लास्ट टॉपिक क्या था? चक्रीय प्रक्रम समाप्त हुआ था। लिखिए तो हेडिंग। चक्रीय प्रक्रम में हमारे ख्याल से आप सुनिए, पहले आप पढ़ क्या रहे हैं? आप पढ़ रहे हैं ऊष्मागतिकीय प्रक्रम, और ऊष्मागतिकीय प्रक्रम वह प्रक्रम होता है जिसमें किसी निकाय की अवस्था बदल जाती है। ऊष्मागतिकी निकाय का अवस्था बदल जाता है, मतलब जो पहले था वो बाद में नहीं रहता है। जिसमें चक्रीय प्रक्रम में आप पढ़े कि ये विभिन्न अवस्थाओं से गुजरता हुआ फिर से प्रारंभिक अवस्था में आ जाता है, जिसके कारण इसके आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, इंथैल्पी में परिवर्तन नहीं होता है। जो पहले था वही बाद में भी है, तो परिवर्तन कहाँ हुआ? लेकिन अलग-अलग अवस्था से गुजरता हुआ आया है, तो इसको भी हम लोग एक प्रक्रम ही मानेंगे, एक ऊष्मागतिकीय प्रक्रम ही मानेंगे, लेकिन इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब जो इसका अगला टॉपिक है, दूसरा नंबर, उसको हम लोग बोलते हैं रुद्धोष्म प्रक्रम, या इसी को इंग्लिश में एडियाबैटिक प्रोसेस कहा जाता है। तो इसके अंतर्गत भी जो बातें आएंगी उसको भी देखेंगे। लिखिए तो हेडिंग दो नंबर। लिखेंगे रुद्धोष्म प्रक्रम। इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं एडियाबैटिक प्रोसेस। देखो, एडियाबैटिक प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस होता है, एक ऐसा प्रक्रम होता है जिसमें निकाय और परिवेश के बीच ऊष्मा में कोई ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है, और ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है तो उसमें कोई अंतर भी नहीं आएगा। क्या जी लिखेंगे? हालांकि अंतर आएगा कि नहीं वो सब समझने की बात है, पहले आगे देखते हैं। लिखेंगे वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय तथा परिवेश, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय तथा परिवेश के बीच ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है, ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है। निशु आकाशपुर है कोई? कौन है खड़े हुई? निशु आकाशपुर यहाँ नहीं है, यहाँ तो नहीं आई है सर। हाँ हाँ, आज नहीं आई। क्या कुछ बात पता क्या? उसका, उसको, उसके पास फोन नंबर और मोबाइल नहीं है ना उसके पास?
वापस यहाँ से जाके पूछेंगे तो बोलेगा कॉल करना उसके पास है।
हाँ अभी आने वाली थी लेकिन उसका कोई कॉपी छूट गया था तो कॉपी लाने गई है। हाँ फ्रेंड लोग तो है लेकिन इसको भी उस पता नहीं है। अरे उसके दादाजी एक्सपायर कर गए हैं, वो उसको घर में बोले। अ, ठीक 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 ठीक। वो कहीं यहाँ डेरा वेरा लेके रूम लेके रहती है क्या? आती है आकाशपुर से डेली आते जाते है। उसके दादाजी एक्सपायर कर गए, घर से कॉल है आने के लिए, वो भी तुरंत। हाँ तुम लोग का ध्यान तो वहीं होगा भोज पर। आदान प्रदान, आदमी का जान चला गया, यहाँ भोज भोज खाएँगे। सबको घुटना में हवा लगवाओ रे बानर। उष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है उसे, मतलब घर के बूढ़े आदमी मरेंगे तो ये बहुत खुशी की बात है कि <laughs> गया।
हाँ, यदि लटके हुए हैं, बहुत घिसे ठोड़ा है, तब खुशी की बात, नहीं तो घर के जो गार्जियन, जो सबसे एजेड लोग होते हैं, चाहे वो दादी टाइप के हों या दादाजी टाइप के हों, घर का संस्कार होता है वो, इस बात को समझ लीजिए आप। और उस चीज को छोड़कर आप कतई बहुत आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तब विचारहीन हो गया है सब एक तरफ से कि उसे रुद्धोष्म प्रक्रम। देखो दिक्कत क्या है बताते हैं, इसका कारण बताते हैं। मम्मी, आपके मम्मी पापा को काम से फुर्सत नहीं है। संस्कार देने का काम, असली जो काम होता है वो घर के बूढ़े लोग करते हैं। यदि आप कुछ गलत कर रहे हैं, कुछ सही कर रहे हैं, उसको और सही कैसे किया जाए, गलत को गलत ना किया जाए, ये सब समझाने बुझाने वाला काम जनरली बूढ़े लोग करते हैं और वो ज़्यादा बेहतर समझा लेते हैं हमारे और और भी जो गार्जियन आपके हैं उनकी तुलना में वो बेहतर समझते हैं, क्योंकि वो पूरा जीवन का एक्सपीरियंस लिया हुआ आदमी है। और वही आदमी, उसी का आप नहीं सुनते हैं या उसी वही मान लीजिए कि गुजर गया, तो आपका आवारा बनना तय है। लिखेंगे उसे रुद्धोष्म प्रक्रम कहते हैं। हो गया, लिख लिया आप इसको? देखो अब इधर, यहां देखेंगे, मान लीजिए गैसियस सिस्टम है और इसमें ये पिस्टन लगा हुआ है। इसकी बात इसकी बात तो हम बार बार करेंगे, अप डाउन होगा ये। इसमें अंदर में क्या रखा हुआ है? गैस। मान लीजिए रिएक्शन हुआ और अंदर में हीट जनरेट किया, लेकिन ये जो वॉल है ये इंसुलेटेड है। इंसुलेटेड वॉल का मतलब, इंसुलेटेड वॉल का मतलब ये हुआ कि अंदर के टेम्परेचर को ये बाहर आने नहीं देगा, अंदर के हीट को ये बाहर आने नहीं देगा, बाहर के हीट को ये अंदर जाने नहीं देगा। मतलब उष्मा का कुचालक है ये जो वॉल है, ये पूरा का पूरा। तो ऐसी स्थिति में यदि अंदर हीट जनरेट भी होगी तो अंदर ही रह जाएगी। तो जो अंदर था वो अंदर ही रह गया, जो बाहर था बाहर ही रह गया। इसका मतलब बताइए कि यहां पर Q का मान क्या हो गया? जीरो। क्यों Q का मान जीरो हो गया? क्योंकि निकाय ने परिवेश से उष्मा न लिया न उष्मा दिया, तब ना प्लस Q या माइनस Q आप लेते, लेकिन यहां तो कुछ हुआ नहीं, तो Q का मान क्या हो जाएगा? जीरो। आप याद कीजिए पिछला दिन पढ़े थे, डेल्टा E बराबर Q plus W, याद है आपको? यदि Q का मान जीरो, चूंकि Q का मान क्या है जीरो, इसका मतलब है कि डेल्टा E बराबर हो जाएगा W।
इसका मतलब ये हुआ, सुनिएगा ध्यान से पहले, अभी समझिए पहले। चक्रीय प्रक्रम में आपने देखा कि प्रारंभिक और अंतिम अवस्था समान हो गई तो किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन इस बार देखो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन हुआ, कितने का? डब्ल्यू का। जितना वर्क डन इस पर होगा उसी के आधार पर इसकी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगी। ऊष्मा के कारण ऊर्जा में परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि ऊष्मा का आदान प्रदान हुआ ही नहीं। आई बात समझ में? अब आप कहेंगे कि सर कैसे नहीं होगा, अंदर में आप कह रहे हैं कि रिएक्शन होगा, ये ऊष्मा उत्पन्न कर रही है तो, तो इसकी ऊर्जा बढ़ रही है, आपके दिमाग में ये आएगा। लेकिन आप ये सोचिए कि ये जो ऊष्मा उत्पन्न हुई है वो अंदर के चीजों से ही उत्पन्न हुई है, इसका मतलब वो ऊष्मा किसी न किसी रूप में एनर्जी के रूप में पहले से ही उसमें उपस्थित था और अभी भी वो उसी में उपस्थित है, वो ना बाहर निकला है ना बाहर से अंदर लिया है। इस, इस स्थिति में क्यू का मान जीरो हो जाएगा और change in internal energy W के बराबर हो जाएगा। यानी इस पर जब आप वर्क करेंगे तो वो वर्क ही जिम्मेदार होगा इसकी आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाने के लिए या घटाने के लिए, यदि ये वर्क करे या इस पर वर्क किया जाए। तो आपसे जनरली क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो पूछा जाएगा कि रुद्धोष्म प्रक्रम में क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए में दे देगा delta, delta is not equal to zero, sorry delta is is equal to zero, delta is equal to Q, delta is equal to W, none of this. इसका सही आंसर क्या होगा? Delta E that is change in internal energy is equal to work done. लिखेंगे इसको पूरा इस फोटो के साथ उसको लिखिए। अच्छा एक बात बताइए कि रुद्धोष्म प्रक्रम में अंदर का ताप बढ़ घट सकता है या नहीं? बढ़ घट सकता है। हाँ जी, बढ़ घट सकता है। अंदर का ताप बढ़ घट सकता है बाहर से, लेकिन ऊर्जा लेके या बाहर से उष्मा लेके वो बढ़ा घटा नहीं है, वो रिएक्शन करके बढ़ा घटा सकता है। और अगला जो टॉपिक आपका पढ़ना है वो है समतापीय प्रक्रम। समतापीय प्रक्रम में ताप में कोई परिवर्तन नहीं होता। अब बताइए ताप में कोई परिवर्तन नहीं होता है, कोई रिएक्शन ऐसा हुआ जो एक्सोथर्मिक है, जो उष्मा जनरेट किया, उष्मा उत्पन्न किया, और यदि ये समतापीय है तो बताइए जो उष्मा उत्पन्न किया वो परिवेश में चला जाएगा तभी ना उसका ताप स्थिर रहेगा। तो लोगों को क्या लगता है ना कि समतापीय प्रक्रम और रुद्धोष्म प्रक्रम एक टाइप का चीज है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें क्या एक छोटा सा अंतर है उसको हम समझा देंगे, इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं है ना।
आप सिर्फ इसमें यह समझिए कि ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होगा परिवेश और निकाय के बीच, और उसमें ऊष्मा का आदान प्रदान होगा, लेकिन उसमें ताप स्थिर रहता है, इसमें ताप स्थिर नहीं रहता है, क्योंकि रिएक्शन हुआ, ऊष्मा बढ़ा तो निश्चित है कि ताप बढ़ जाएगा। तो ये समतापीय नहीं है, ये रुद्धोष्म है। क्यों रुद्धोष्म है? क्योंकि ऊष्मा जो निकला वो अंदर ही रह गया, वो बाहर निकल नहीं पाया। तो इसको पूरा कर लिए। लिखिए तो अगला तीन नंबर, समतापीय प्रक्रम। इसको इंग्लिश में बोला जाता है आइसोथर्मल प्रोसेस। समतापीय प्रक्रम, आइसोथर्मल प्रोसेस। इसका परिभाषा सुनेंगे पहले। वैसा ऊष्मागतिकी निकाय, सॉरी, वैसा ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें ताप का मान स्थिर रहता है, ताप का मान बदलता नहीं है। लिखेंगे, लिखिए, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें ताप स्थिर रहता है, टेम्परेचर, ताप, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें ताप स्थिर रहता है, जिसमें ताप स्थिर रहता है उसे समतापीय प्रक्रम कहते हैं, उसे समतापीय प्रक्रम कहते हैं, उसे समतापीय प्रक्रम कहते हैं। हो गया, लिख लिए। इधर देखिए, अभी हमने कहा कि टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, अभी लिखना मत, देखना है सिर्फ, ठीक है। अभी हमने कहा कि टेम्परेचर होगा कांस्टेंट, यदि टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो डेल्टा टी जीरो हो जाएगा।
और यदि डेल्टा टी जीरो हो ना तो उस स्थिति में डेल्टा ई का मान भी जीरो हो जाता है, क्योंकि ऊर्जा और ताप एक दूसरे का फलन है। ताप बढ़ेगा तो ऊर्जा बढ़ेगी, ताप घटेगा तो ऊर्जा घटेगा, लेकिन ताप बढ़ा घटा ही नहीं, इसका मतलब है कि ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि यदि टेम्परेचर कांस्टेंट तो डेल्टा टी जीरो, और यदि डेल्टा टी जीरो तो डेल्टा ई जीरो। यानी हम ये कह सकते हैं कि समतापीय प्रक्रम में डेल्टा ई का मान जीरो होता है। ऐसी स्थिति में आप याद कीजिए, पढ़े हैं पिछला दिन, डेल्टा ई बराबर क्यू प्लस डब्ल्यू, यही ना होता है। और डेल्टा ई का मान क्या आप ले लिए हैं, डेल्टा ई बराबर जीरो, तो ऐसी स्थिति में जीरो बराबर हो जाएगा क्यू प्लस डब्ल्यू। अब बताइए यहां से इसके नीचे आपको इधर लिखना है, इस क्यू को उधर कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू बराबर माइनस क्यू या क्यू बराबर माइनस डब्ल्यू, यही ना होगा। आप बताइए तो इसका क्या मतलब है, असली रिजल्ट यही है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि डेल्टा ई का मान जीरो तभी ना होगा जब आप उसमें उष्मा, सुनिए, जब आप उसमें उष्मा दिए तो उस पर वर्क हो गया, या उसने वर्क कर, उस पर वर्क हो नहीं गया, उसने वर्क कर दिया। मतलब जितनी मात्रा में आप उसमें उष्मा दिए वह ऊर्जा के रूप में स्टोर नहीं हुआ, जितना उष्मा दिए उतना का वो काम कर दिया और ले दे के बात बराबर हो गया, इसीलिए डेल्टा ई का मान क्या हो गया, जीरो। तो आप ये बात ध्यान रखिएगा कि समतापीय प्रक्रम में किया गया कार्य उष्मा के बराबर होता है, जो उष्मा वो निकाय और परिवेश के बीच आदान प्रदान हो रहा है। लिखेंगे इसको। इसका एक आपको हम प्रैक्टिकल व्यू दिखाते हैं, यदि आप इस यहां से नहीं समझे हैं ना तो हम आपको एक फोटो बना के दिखाते हैं, देखो उस पर आराम से तुम समझ जाओगे। साइंस में ये मैथमेटिकल इक्वेशन बहुत कुछ कहता है, जिसको सुनने की समझ होनी चाहिए, तब आप साइंस को बहुत बेहतर समझ पाएंगे। जैसे हम आपको एक जो बात अभी हम बोले उसको हम इस पर साबित करते हैं। मैथमेटिकल चीज ये बहुत कुछ कह रहा है, लेकिन इसको आप प्रैक्टिकल वे में समझ पा रहे हैं कि नहीं, ये दिमाग आप में होनी चाहिए। और जो जिसके पास ये वाला दिमाग है वो पढ़ लेता है बढ़िया साइंस, जो ये नहीं प्रैक्टिकली फील कर पाता है वहां पर उसको परेशानी होती है। जैसे देखिए, रेडी हैं आप समझने के लिए? थोड़ा इधर देखिए, ये एक गैसियस सिस्टम है और इसमें एक गैस भरा हुआ है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसमें एक गैस भरा हुआ है जिसके अंदर का टेम्परेचर T1 है। अंदर का टेम्परेचर कितना है? T1। अब हमने क्या किया, इसको Q calorie ऊर्जा दिया। Q calorie ऊर्जा दी मतलब अंदर के उष्मा यदि हम दिए हैं तो इसका मतलब ताप बढ़ेगा, लेकिन ये क्या कहता है, समतापीय प्रोसेस है, मतलब आप उष्मा दीजिए भी और इसका ताप बढ़े भी नहीं, स्थिर भी रहे। तो बताइए इसका मतलब है कि जो आप उष्मा दे रहे हैं उसका कुछ ना कुछ काम होगा तभी ना वो स्थिर रहेगा। इस उष्मा को कार्य के रूप में आप खर्च करवा लेंगे तभी ना इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, नहीं तो आपको लगता है कि आप उष्मा दीजिएगा और ताप नहीं बढ़ेगा। तो ऐसी स्थिति में जब आप इसको क्यू कैलोरी ऊर्जा देंगे तो ये फटाफट अपने पिस्टन को ऊपर करना शुरू कर देगा, और जितना कैलोरी उष्मा आप क्यू के रूप में उसको दिए हैं उतना कैलोरी का ये वर्क कर देगा। तो ऐसी स्थिति में इसका टेम्परेचर पहले भी T1 था, बाद में भी T1 रहेगा और ये समतापीय प्रक्रम कहला जाएगा। इसका मतलब है कि आपने क्यू कैलोरी ऊर्जा दिया तो सिस्टम ने उतना वर्क करके आपको दे दिया, सिस्टम ने वर्क किया इसीलिए माइनस डब्ल्यू, क्यू बराबर क्या है माइनस डब्ल्यू, और उल्टा करेंगे तो फिर डब्ल्यू बराबर माइनस क्यू। आई बात समझ में? तो ये व्यू आपको समझ में आना चाहिए। ये जो भी लोग इस चीज को पकड़ने लगे उसके लिए ये चीज आसान हो जाता है। वैसे थोड़ा चैप्टर हार्ड है, इसमें माथा तो आपको लगाना पड़ेगा, दूसरा कोई विकल्प है नहीं। चौथा पॉइंट लिखेंगे, ये पूरा हो गया है ना, लिखिए समआयतनी प्रोसेस, समायतनी प्रक्रम, समआयतनी प्रक्रम, इसको इंग्लिश में बोलते हैं आइसोबारिक प्रोसेस। नहीं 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 नहीं, आइसोकोरिक प्रोसेस इसको बोलते हैं। आइसोबारिक प्रोसेस कहते हैं समदाबीय प्रक्रम को, आइसोकोरिक प्रोसेस। देखो ये बार बार आइसो आ रहा है, आइसो का मतलब या सम का मतलब समान, और ये क्या है आयतन। ये ऐसा उष्मागतिकीय प्रक्रम होगा जिसमें आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अभी आप पढ़े थे समतापीय, वहां पर वह ऐसा प्रक्रम था जिसमें ताप में परिवर्तन नहीं हो रहा था। आगे आएगा समदाबीय, उसमें दाब में कोई परिवर्तन नहीं होगा। समझ में आई बात? तो आप इस नाम को याद रख के इसके डेफिनेशन को इजीली याद कर सकते हैं, और डेफिनेशन से आप इसके अंदर के चीजों को W बराबर Q कब होगा, डेल्टा E कब किसके बराबर होगा, ये सब आसानी से निकाल सकते हैं। लिखेंगे डेफिनेशन इसका, वह उष्मागतिकी प्रक्रम वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का आयतन स्थिर रहता है, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का आयतन, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का आयतन स्थिर रहता है, उसे उसे सम आयतनी प्रक्रम कहते हैं। उसे सम आयतनी प्रक्रम कहते हैं। यहां क्या कांस्टेंट है बताओ? V, वॉल्यूम। अच्छा, V कांस्टेंट है तो डेल्टा V का मान जीरो। और सुन लीजिए, यदि डेल्टा V का मान जीरो हुआ तो निश्चित है कि वहां पर वर्क भी क्या होगा? जीरो। काहे होगा जीरो? काहे कि आप याद कीजिए, वर्क बराबर आप पढ़े थे minus P into delta V, याद है आपको? तो ऐसी स्थिति में W बराबर हो जाएगा माइनस पी गुना जीरो, W बराबर, बोले ऐसा होगा कि नहीं? यदि आयतन में परिवर्तन नहीं हुआ तो कभी भी वहां पर पीवी वर्क संभव नहीं है, यानी वर्क जीरो हो जाएगा। अच्छा, ऐसी स्थिति में आप लोग पढ़े हैं डेल्टा ई बराबर Q प्लस W, तो बताइए डेल्टा ई बराबर क्या हो जाएगा? डेल्टा ई बराबर Q प्लस जीरो, यानी डेल्टा ई बराबर Q। एक बार फिर से इसका प्रैक्टिकल व्यू देखिए आप, सुनिएगा ध्यान से। फिर से हम यही कहेंगे कि आप इसको कितना समझते हैं ये मैटर करता है। ये गैसियस सिस्टम है, इसमें आपने Q कैलोरी हीट दिया, इसमें Q कैलोरी हीट दिए और ये बेचारा वर्क भी नहीं कर पाया, क्योंकि वर्क डन क्या हो गया है? जीरो। तो वर्क नहीं कर पाया तो ये अप डाउन नहीं हुआ होगा, इसका मतलब इसके वॉल्यूम में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। वॉल्यूम में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो वर्क भी नहीं हुआ। यदि वर्क नहीं हुआ और फिर भी आपने क्यू कैलोरी उष्मा इसको दी तो जरूर इसका आंतरिक ऊर्जा बदल गया होगा। किसके वजह से? उष्मा की वजह से। वर्क जीरो है तो जितना भी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन हुआ होगा, हुआ होगा वो क्यू की वजह से ही ना। मान लीजिए पहले इसकी आंतरिक ऊर्जा ई थी, अब इसको आपने क्यू कैलोरी ऊर्जा दिया तो अब इसकी आंतरिक ऊर्जा हो जाएगी ई प्लस क्यू, हाँ या ना? तो ऐसी स्थिति में चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितने के बराबर हो जाएगा? फाइनल है ई प्लस क्यू और शुरू में कितना था ई, बताइए माइनस ई, तो माइनस ई प्लस ई कट जाएगा, क्या बचेगा? क्यू, यानी डेल्टा ई बराबर क्या हो जाएगा? क्यू। वही ना लिखा हुआ है डेल्टा ई बराबर क्यू। समझे कैसे कैसे इसको हम लेके चलें, उतारेंगे।
आपसे इसमें यह क्वेश्चन पूछा जाता, जा सकता है कि किस प्रक्रम में आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन दी आदान प्रदान की गई ऊष्मा के बराबर होता है। कौन सा होगा प्रक्रम? समायतनीय प्रक्रम। कितना चार हुआ ना, इसमें एक और है समदाबीय प्रक्रम। इसको लिख लिए, इसको घेरिए। ये जो घेरते हैं हम ना, यही इसका मेन बात होता है। आप देखिए, देखे होंगे हर बार इस चीज को हम घेरे हैं। इस टाइप का जो इंपॉर्टेंट चीज होता है ना, उसको हम घेर देते हैं। हालांकि यहाँ नहीं घेर पाए, ये असल यहाँ पर लिखा हुआ है। एक्चुअल में यही सब पूछा जाता है एग्जैक्टली। अभी आप इलेवेंथ में हैं, इलेवेंथ का एग्जाम उतना सीरियस नहीं होता है, तब ना आप इतना हल्का में इसको ले रहे हैं। इलेवेंथ का एग्जाम यदि ढंग से होता जैसे ट्वेल्थ का होता है, तो आपका दिमाग हिला हुआ रहता कि क्या करना है, एरा केना मेंटेन करें, ओकर बाद उसको लाल पीला हरा सब करता। अभी तो आपके लिए क्लास का इंपॉर्टेंस भी बहुत मायने नहीं रखता। अभी लग रहा है वो दो चार दिन बचले है, केना तो करके भगवान के दया से काट न लो केना, फिर तो ट्वेल्थ स्टार्ट होबे करे। अभी तुम्हारी मानसिकता पूर्ण रूप से यही है। अभी हमको लगता है ना कि मुश्किल से पांच से दस आदमी ऐसे हैं जो सीरियसली पढ़ने के लिए आते हैं। बाद बाकी, बाद बाकी ऐसा है कि अच्छा ठीक है, समझ में आ गया तो बहुत बढ़िया, पढ़ाइए ना, कोनो बेजाय करेगा। और ना ही मान लो कि समझ में आ रहा है या समझना चाहते हैं तो उसके लिए आते हैं। बाद बाकी तो इसलिए आ जाते हैं कि घरों पर क्या करेंगे बैठल, अरे सब सब्जेक्ट पढ़ने आ रहे हैं, चलो ठीक है तनी इसी बहाने बाजार घूम लिया जाए, कहाँ क्या है नहीं हुआ, क्या बदला रे। और कुछ लोग तो देखने यार भी आते हैं, ठंडा कितना है बाहर में, हाँ फॉग फॉग, हाँ टेम्परेचर जांच करने आते हैं। तुम लोग और कुछ मत समझ लेना। अगला पॉइंट नंबर फाइव लिखिए, समदाबीय प्रक्रम। इसको बोलते हैं आइसोबारिक प्रोसेस। क्या रहेगा स्थिर इसमें? दाब।
लिखेंगे वह ऊष्मा गतिकी प्रक्रम, वह ऊष्मा गतिकी प्रक्रम जिसमें, वह ऊष्मा गतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का दाब स्थिर रहता है, वह ऊष्मा गतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का दाब, वह ऊष्मागतिकी प्रक्रम जिसमें निकाय का दाब स्थिर रहता है उसे समदाबीय प्रक्रम कहते हैं, उसे समदाबीय प्रक्रम कहते हैं। ठीक है, क्या कांस्टेंट है इसमें? इसमें P कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट। अच्छा, प्रेशर कांस्टेंट है तो डेल्टा P क्या होगा? जीरो। अच्छा, डेल्टा P के जीरो होने से ना वर्क जीरो होगा ना Q जीरो होगा। आप याद कीजिए W बराबर होता है minus P into delta V, यही ना होता है। डेल्टा P जीरो है ना कि डेल्टा V, इसका मतलब इसका मान आप जीरो नहीं ले सकते। अच्छा, यहां पर माइनस P है तो ऐसा थोड़ी है कि P का मान जीरो है, P कांस्टेंट है। P कांस्टेंट है तो दो एटीएम तीन एटीएम कुछ पर कांस्टेंट होगा तो उसका कुछ ना कुछ मान होगा, निश्चित है कि वहां पर वर्क डन कुछ ना कुछ होगा। तो ऐसी स्थिति में P कांस्टेंट है, डेल्टा P कांस्टेंट है, तो ऐसी स्थिति में जो हम फॉर्मूला पढ़े कि डेल्टा E बराबर Q प्लस W होता है, इसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि P कांस्टेंट होने से ना Q जीरो होगा, ना W जीरो होगा, ना डेल्टा E जीरो होगा, तो वो जैसे था वैसे ही रह जाएगा। उतारेंगे। तो अब कभी भी किसी भी ऊष्मागतिकी निकाय पर जब आप काम कर रहे होंगे तो पहले आप गौर से देख लीजिएगा कि उस ऊष्मागतिकी निकाय का कंडीशन क्या है। ताप कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, एडियाबैटिक है, चक्रीय है, क्या है, ये इसको देख के तब काम करना होता है। बाद बाकी चीज तो आप समझ सकते हैं। क्या यहां तक कोई परेशानी है? एक क्वेश्चन लिखिए तो। लिखेंगे एक ऊष्मागतिकी निकाय में, क्वेश्चन लिखिए, एक ऊष्मागतिकी निकाय में 500 कैलोरी ऊष्मीय ऊर्जा दी जाती है। एक ऊष्मागतिकी निकाय में 500 कैलोरी ऊष्मीय ऊर्जा दी जाती है, जिसके फलस्वरूप जिसके फलस्वरूप वह जिसके फलस्वरूप वह परिवेश पर जिसके फलस्वरूप वह परिवेश पर 350 कैलोरी 350 कैलोरी का कार्य करता है। 350 कैलोरी का कार्य करता है। तो उस निकाय के आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन का मान निकालें। तो उस निकाय के तो उस निकाय के आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, तो उस निकाय के आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन का मान निकालें। बनाइए तो क्वेश्चन, यदि आप थोड़ा बहुत भी समझे होंगे तो आपसे क्वेश्चन बनना चाहिए। एकदम बच्चा वाला क्वेश्चन है ये, नहीं बनेगा रही हो। देखो इधर, ये कोई भी सिस्टम है, हम इस सिस्टम को मान लिए हैं। अब आप जरा बताइए कि पहला लाइन कहा गया कि किसी ऊष्मागतिकी निकाय में 500 कैलोरी की ऊष्मीय ऊर्जा दी गई है, तो ऊष्मीय ऊर्जा दी गई है किसको? सिस्टम को। तो सिस्टम को यदि आप ऊर्जा दिए हैं तो उसको आप प्लस क्यू में दिखाएंगे या माइनस क्यू में? प्लस क्यू में। यानी यहां पर इस सिस्टम के लिए क्यू का मान क्वेश्चन दे दिया प्लस 500 कैलोरी। क्लियर है ये? जिसके फलस्वरूप यह निकाय परिवेश पर 350 कैलोरी का कार्य करता है। इसका मतलब है कि ये सिस्टम यदि वर्क कर रहा है तो इसका एनर्जी तब घटेगा, और यदि इसकी ऊर्जा घटेगी तो उसको हम माइनस साइन से दिखाएंगे। तो ऐसी स्थिति में इसका डब्ल्यू हो जाएगा माइनस तीन सौ पचास कैलोरी। हाँ या ना?
डेल्टा ई बराबर फॉर्मूला होता है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी ही ना आपसे क्वेश्चन कर रहा है। तो डेल्टा ई का क्या फॉर्मूला आप पढ़े हैं? Q plus W. Delta E बराबर क्यू कितना है 500 प्लस डब्ल्यू कितना है माइनस तीन सौ पचास, कितना हो जाएगा इसका चेंज इन इंटरनल एनर्जी हो जाएगा डेढ़ सौ। प्लस में या माइनस में? प्लस में, डेल्टा ई पॉजिटिव होगा। यही इतना कैलोरी कहेंगे। क्या बहुत भारी था? तो ये सब बनना चाहिए था ना आपसे। अगला क्वेश्चन लिखिए। अच्छा लिखिए इसको पहले। लिखाऊं क्वेश्चन? लिखेंगे? अच्छा ठीक है, लिखिए लिखिए, पूरा बढ़िया से लिखिए, अक्षर बना के लिखिए। इतनी वो बात है, लिखने में इतना टाइम लगाता है। क्या तुमने बाबा रहे जिंदा कि मर गए? बोलो न रे। क्या यस सर, जिंदा है? हमको लगा चाट पोछ के खत्म कर दी। क्या खुशी होगा कि दुख दुखी होइएगा बाबा मरेंगे तो? ये तो हंस रही है, चिल्ला चिल्ला के ये बोल रहा है कि इनका हंसना कि खुश ही रहेंगे। क्या जान पर पड़े हुए हैं रे? हैं? कौन रो रही है? ये क्या हुआ रे? लिखे क्वेश्चन लिखेंगे। एक गैसीय निकाय, क्वेश्चन लिखे तो, एक गैसीय निकाय का आयतन एक एटीएम बाहरी दाब पर एक गैसीय निकाय का आयतन एक एटीएम बाहरी दाब पर, बाहरी दाब प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर, एक एटीएम बाहरी दाब पर 0.5 लीटर से 0.5 लीटर से बढ़ जाता है, 0.5 लीटर से बढ़ जाता है, तो उस निकाय के द्वारा, तो उस निकाय के द्वारा किए गए कार्य की गणना, तो उस निकाय के द्वारा किए गए कार्य की गणना जूल तथा कैलोरी में करें। जूल तथा कैलोरी। फिर एगो शब्द इंग्लिश आता है तो निचला लाइन में लिखती है, काहे न ऊपरले लाइन में सटा लिखती है पूरा एक साथ। देखो जैसे वो लिखी है, वो देखो होशियार हो गई पढ़ पढ़ के, तो तुम बुर्बक थी बुर्बक ही रह गई। सीखो हमसे, सीखो, बनाइए।
हम नहीं लिखे।
पहले तुम सोचो अपने मन से, यदि बन जाए तुमसे तो बेहतर है, नहीं बनेगा तो हम तो हैं ही, हम तो इसी काम के लिए डिपोट ही हैं। लेकिन एक बार सोच के देखो कि क्या करना था इसमें। किए गए कार्य की ही ना गणना है आपसे करना। तो डब्ल्यू का क्या फॉर्मूला पढ़े हैं, minus P into delta V, formula लगाइए, बनाइए क्वेश्चन। आयतन का रहा है कि 0.5 लीटर से बढ़ जाता है, 0.5 लीटर से बढ़ जाता है का मतलब यही हुआ ना कि पहले 10 लीटर था तब साढ़े दस लीटर हो गया। इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि ये 0.5 क्या दिया हुआ है, ये डेल्टा we का ही मान दिया हुआ है, ये प्रारंभिक आयतन और अंतिम आयतन नहीं दिया, डायरेक्ट आपको आयतन में परिवर्तन दे दिया।
प्रेशर का मान हो गया एक ATM, delta V, delta V हो गया कितना? 0.5 लीटर। आप W बराबर जानते हैं minus P into delta V, minus P यानी minus one into zero point five, इसका मतलब हो जाएगा zero point five, minus zero point five ATM litre, पर लीटर नहीं एटीएम लीटर। सुनिएगा ध्यान से, ये माइनस प्लस का तो कोई मतलब है नहीं, क्योंकि सिस्टम ने कार्य किया इसलिए इसका साइन क्या है? माइनस। एनर्जी क्या कभी निगेटिव हो सकता है? तो ये माइनस सिर्फ ये बता रहा है कि सिस्टम वर्क कर रहा है, यानी आपको 0.5 एटीएम लीटर को ही एक बार जूल में बदल देना है और एक बार कैलोरी में बदल देना है, यही आपका मेन आंसर है। अब बस खाली इसी को आप क्या कर दीजिए, जूल में बदल दीजिए और कैलोरी में बदल दीजिए। आप याद कीजिए आपको पीछे इसका इसका एक रिलेशन बताया गया था, बोलिए क्या बताया गया था? एक एटीएम लीटर बराबर 24 कैलोरी होता है, याद है? तो 0.5 एटीएम लीटर बराबर क्या होगा? 24 गुना 0.5 कैलोरी। बताइए ये 12 कैलोरी हो जाएगा। अच्छा इसको भी आप माइनस में ही रखेंगे क्या जी? माइनस में ही ना आएगा आंसर आपका, हम खाली लिख दिए हैं यहां पर, लेकिन अच्छा कैलोरी में तो आ गया आंसर, फिर इसको किसमें बदल देंगे? जूल में। आप याद कीजिए एक कैलोरी बराबर होता है चार दशमलव दो जीरो जूल होता है ना जी? तो बारह कैलोरी में कितना होगा? बारह गुना चार दशमलव दो जीरो, अब गुना कर दीजिए कितना हो जाएगा? जितना होगा वही आंसर होगा। बरचौक अड़तालीस, बारह दूना चौबीस, पचास दशमलव चार आ जाएगा क्या? हाँ माइनस में हमको लगता है कि minus fifty point, minus fifty point four आएगा एक बार, लेकिन आप गुना भाग कर लीजिएगा, हम शॉर्टकट में कर लिए, तो यही आंसर होगा। समझ में आया कि कैसे बनाना था ये सब? कल हमारा नया टॉपिक होगा इंथैल्पी। कल का मतलब नेक्स्ट क्लास, और अब उससे संबंधित हम बात कर लेते हैं।
इंथैल्पी हेडिंग डालिए तो, वीवीआई डाल के डालिएगा इसको। इसको हम लोग पढ़ेंगे मंडे को। कल आपको बोला गया था कि क्लास होगा, लेकिन कल क्लास नहीं हो पाएगा। कारण है कि कल ट्वेल्थ वालों का फेयरवेल है और उसमें तुमको मंगनिया भोज नहीं खिला सकते हैं, आएगा तो थुथुन तोड़ देंगे। तो कल छुट्टी है, अगर आ गए तो तो के बाद होगा फाइनल, क्या होगा तुम्हारा। नहीं बात देखो वो नहीं है, बात है कि ट्वेल्थ में बहुत सारे लोग हैं, सिस्टम ऐसे ही अस्त व्यस्त रहेगा, नहीं समझा? तो कल छोड़ दीजिए, परसों इंथैल्पी हम लोग पढ़ेंगे आगे देख।